हेलो स्टूडेंट्स, मैं Smt Suman Goyal, सहायक आचार्य इतिहास, आज आपसे सेकंड पेपर विश्व का इतिहास में तीसा की मंदी या आर्थिक महामंदी पर चर्चा करना चाहती हूँ। सबसे पहले हम जानें कि आर्थिक महामंदी या तीसा की मंदी क्या है। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका के शेयर बाजार में अचानक तेजी से गिरावट आरंभ हो गई। उसके परिणाम स्वरूप सभी वस्तुओं की जो मार्केट में थी उनकी कीमतें तेजी से गिरने लगी। उसके पश्चात विश्व, विश्व के सभी देशों में वस्तुओं के दाम गिरने लगे। बैंकों के लिए रुपया अदा करना कठिन हो गया। बैंकों की स्थिति खराब होने लगी। बड़े-बड़े जो बैंक हैं वो दिवालिये हो गए। सभी देशों में मुद्रा का मूल्य गिरने लगा। बेरोजगारी बहुत अधिक बढ़ गई और जो जनता थी उसकी आर्थिक स्थिति खराब होने लगी और जो माल थे, सामान थे, उनकी कीमतें कमी होने लगी। और चूंकि बेरोजगारी बहुत अधिक बढ़ गई इसलिए लोगों के पास सामान को खरीदने की क्रय शक्ति खत्म हो गई। इसके कारण जो मुद्रा का मूल्य था या मुद्रा की जो क्रय शक्ति थी वो भी कमजोर पड़ने लगी। एक मायने में कहें तो पूरे विश्व की आर्थिक स्थिति खराब हो गई और सारे विश्व पर आर्थिक संकट गहरा गया। इस आर्थिक मंदी या तीसा, तीसा की मंदी इसलिए, इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह मंदी 1930 के दशक में हुई थी, इसलिए इसे तीसा की मंदी भी कहा जाता है। यह आर्थिक मंदी एकदम से कैसे हुई, सारे विश्व को इस आर्थिक संकट का क्यों सामना करना पड़ा, इसके लिए हम इसके कारणों पर चर्चा करेंगे। सबसे पहला कारण था प्रथम विश्व युद्ध से उत्पन्न परिस्थितियां। जैसा कि हम सब जानते हैं कि 1914 से लेकर 1918 तक संपूर्ण विश्व को एक महायुद्ध का सामना करना पड़ा, जिसमें विश्व के लगभग सभी राष्ट्र शामिल हुए। इस महायुद्ध के कारण जो राष्ट्र थे उनकी आर्थिक स्थिति कम खराब होने लगी, क्योंकि इन राष्ट्रों को अपना अधिकांश जो ध्यान है वो हथियारों की खरीद पर, अपना जो पैसा है वो हथियारों की खरीद पर लगाना पड़ा। साथ ही साथ जो उनके युवा वर्ग था जो वो भी युद्ध में शामिल हो गया और इसके कारण उनकी स्थिति खराब होने लगी और अधिकांश राष्ट्रों को एक बड़ी मात्रा में युद्ध का सामना करने के लिए अमेरिका से ऋण लेना पड़ा। वो एक बड़ी बड़े युद्ध ऋण के शिकार हो गए। उन्हें उम्मीद थी कि युद्ध के पश्चात अगर विजयी होंगे तो विजय के कारण क्षतिपूर्ति के रूप में जो रकम उन्हें हासिल होगी, उससे वो अपने आर्थिक नुकसान की भरपाई कर लेंगे। लेकिन ये युद्ध क्षतिपूर्ति भी उन्हें हासिल नहीं हो पाई और परिणाम स्वरूप प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात सारे राष्ट्रों के ऊपर आर्थिक संकट गहराया गया और यही आर्थिक संकट कालांतर में महामंदी का कारण बना। दूसरा जो महत्वपूर्ण कारण था वो भी प्रथम से संबंधित ही है और वो है युद्ध क्षतिपूर्ति का प्राप्त ना होना और सभी राष्ट्रों के ऊपर बहुत अधिक युद्ध ऋण चढ़ना। जैसा कि अभी हमने चर्चा की थी कि प्रथम विश्व युद्ध में बहुत अधिक नुक्स, आर्थिक नुकसान या आर्थिक खर्चा होने के कारण सभी राष्ट्र कमोवेश रूप से युद्ध ऋण के शिकार हो गए और युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में उन्हें आर्थिक सहायता मिल नहीं पाई। युद्ध के दौरान उनका व्यापार, वाणिज्य और उद्योग धंधे नष्ट हो गए। इससे उनकी अर्थव्यवस्था लड़खड़ा गई और जो आर्थिक संकट का कारण बनी। तीसरा जो महत्वपूर्ण कारण था वो है कृषि और उद्योगों का यंत्रीकरण। जैसा कि हम जानते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अधिकांश जो युवा वर्ग था वो सैनिक के रूप में युद्ध में शामिल हो गया। परिणाम स्वरूप उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो उद्योगों ने यंत्रीकरण का सहारा लिया। इसके जो नुकसान है वो ये हुआ कि इससे जो मजदूरों का स्थान यंत्रों ने ले लिया। परिणाम स्वरूप उद्योगों के मालिकों ने मजदूरों की छटनी कर दी। इससे मजदूर बेरोजगारी के शिकार हो गए। दूसरा महत्वपूर्ण कारण क्या हुआ? यंत्रीकरण के कारण युद्ध के दौरान उत्पादन अधिक हो गया, लेकिन युद्ध के पश्चात ये अधिक जो उत्पादन था उसको खरीदने के लिए ग्राहकों का अभाव हो गया और जो मजदूर वगैरह जिन्हें बेरोजगारी का सामना करना पड़ा था उनके पास इस सामान को या जनता के पास सामान को खरीदने के लिए पैसा नहीं रहा और परिणाम स्वरूप गोदाम जो थे वो माल से भरे रह गए और उनकी स्थिति ये हो गई कि माल तो बहुत अधिक था, लेकिन उसको खरीदने वाला कोई नहीं था। अगला कारण जो था वो इससे ही जुड़ा हुआ था कि उद्योगों के जो पास था उत्पादन तो बहुत अधिक हो गया, लेकिन क्रय शक्ति में यानी सामान को खरीदने की शक्ति में गिरावट आने के कारण इस माल को खरीदने वाला कोई नहीं रहा और क्रय शक्ति में गिरावट का कारण था बेरोजगारी का बढ़ना। यंत्रीकरण के कारण उद्योगों में बेरोजगारी बढ़ी, मजदूरों की छटनी हुई, जिसके कारण वो बेरोजगार हो गए और बेरोजगारी बढ़ने के कारण इस माल को खरीदना, खरीदने वाला कोई नहीं रहा। अगला कारण जो था वो था स्वर्ण की कमी। स्वर्ण की कमी, इसको हम इस तरह से जानते हैं कि हर राष्ट्र का अपना एक स्वर्ण मान होता है, यानी जितना मतलब वो अपना स्वर्ण को बचा कर रखता है, बहुमूल्य धातु के रूप में आर्थिक संकट के समय उसका इस्तेमाल करता है। लेकिन तीसा की मंदी के दौरान अधिकांश राष्ट्रों ने अपना स्वर्ण मान का परित्याग कर दिया। अधिकांश राष्ट्र चूँकि अमेरिका के युद्ध ऋण के शिकार हो गए थे, उन्हें एक बड़ी रकम अमेरिका को चुकानी थी, तो अधिकांश राष्ट्रों ने इस रकम को स्वर्ण के रूप में चुकाया, क्योंकि चुकाने के लिए जो उनकी मुद्रा थी उसकी क्रय शक्ति कम हो गई थी। इससे जो राष्ट्रों के पास स्वर्ण था वो धीरे धीरे खत्म होने लगा और स्वर्ण की कमी होने के कारण जो अन्य मुद्रा है उनके दामों में भी कमी आ गई और इससे आर्थिक महामंदी बढ़ने लगी। चांदी की क्रय शक्ति कम हो गई, अन्य धातुओं की क्रय शक्ति कम हो गई। कहा जाता है, जो अर्थशास्त्री है वो कहते हैं कि उस समय विश्व का लगभग 60 प्रतिशत सोना अमेरिका और फ्रांस में ही जमा हो गया और अन्य देशों के पास सोने की कमी हो गई और इससे राष्ट्रों के बीच स्वर्ण सिक्कों का मूल्य बढ़ गया, लेकिन दूसरी वस्तुओं की कीमतें घट गई। अगला जो कारण था वो था आर्थिक राष्ट्रीयता। आर्थिक राष्ट्रीयता, राष्ट्रीयता का तात्पर्य होता है अपने राष्ट्र के प्रति अत्यधिक मोह होना। राष्ट्र के प्रति मोह होना अच्छा है, लेकिन जब यह अन्य राष्ट्रों के लिए घात, अन्य राष्ट्रों के लिए मुश्किल बन जाए तो ये राष्ट्रीयता घातक हो जाती है और यही राष्ट्रीयता साम्राज्यवाद या उपनिवेशवाद का कारण बनती है। तीसा की मंदी के दौरान यह राष्ट्रीयता आर्थिक राष्ट्रीयता के रूप में उभरी। इसका तात्पर्य है कि सभी राष्ट्रों ने अपने आप को आर्थिक संकट से बचाने के लिए अपने जो माल है उस पर आयात शुल्क लगाना शुरू कर दिया, जिससे दूसरे राष्ट्रों का माल उनके देश में ना आ सके और वो अपने उद्योग धंधों को संरक्षित रख सके और अपने उद्योग धंधों का माल ही जो अपने राष्ट्र में बेचा जा सके। इससे धीरे धीरे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और मुक्त व्यापार समाप्त होने लगा। अत्यधिक जो मात्रा में आयात शुल्क लगाया जाने लगा तो इससे राष्ट्र एक दूसरे के साथ व्यापार करना कर नहीं पा रहे थे और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार काफी कम हो गया। इसका बुरा प्रभाव उन देशों पर भी पड़ा जो क्षतिपूर्ति या युद्ध ऋणों की अदायगी कर रहे थे, क्योंकि इससे अनुकूल व्यापार अंतर समाप्त हो गया। अगला जो कारण था वो था वॉल स्ट्रीट संकट। जो वॉल स्ट्रीट है वो अमेरिका का एक प्रसिद्ध शेयर मार्केट है। प्रारंभ में इस शेयर मार्केट में जो शेयर्स थे उनकी कीमतें बहुत अधिक बढ़ने लगी। यहाँ तक कि उनकी कीमतों के बारे में कहा जाता है कि वो तीन से लेकर 20 गुना तक बढ़ गई। परंतु 21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को अचानक शेयर बाजार में कमी आ गई और शेयरों के भाव तेजी से गिरने लगे। यद्यपि अमेरिकी सरकार ने अपने शेयरों के जो दाम हैं उनको गिरने से रोकने के लिए काफ़ी कदम उठाए, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इससे अमेरिका ने यूरोपीय राष्ट्रों को ऋण देना बंद कर दिया। अमेरिका ने जब ऋण देना बंद किया तो जो यूरोप के अन्य राष्ट्र थे उनकी स्थिति खराब होने लगी और उनका इसका प्रभाव उनके शेयर मार्केट पर भी पड़ा और उनके दाम गिरने लगे। इससे इस इससे संपूर्ण विश्व एक आर्थिक मंदी या संकट की चपेट में आ गया। इस प्रकार अमेरिका के शेयर बाजार के पतन ने आर्थिक संकट को और अधिक व्यापक और अनिष्टकारी बना दिया। अब हम कल जो चर्चा करेंगे वो आर्थिक महामंदी का प्रसार और आर्थिक महामंदी को रोकने के लिए उपाय गए, अपनाए गए उपाय और आर्थिक मंदी के परिणामों के बारे में चर्चा करेंगे। Thank you.